सब्सक्राइब करांगे पंजाबी पेडागोजी दा प्रेक्टिस सेट नंबर अपना गया रहा है इस तो पहला दास प्रेक्टिस सेट और इस तो लावा व्याग कर दिया फुल रिटेल दे विच वीडियो अप्लोड ने जिनने हर्प देनाल तुसी अपनी सीट अपनी सीट सेट अप्लोड ने जी पहला एक एक टॉपक नों डिटेल देविच डिस्कस किता सिंगल लाइन क्वेश्चन दिया वीडियो वी अप्लोड ने और उस तो बाद प्रेक्टिस सेट अप्लोड ने जो कि काफी हैलफुल ने तो आदी पी एस्ट आट और सीट आट दी इलेवन कॉस्चन नंबर वान है जी पंजाबी पेड़ागोजी दा लिंग्वा फोन इक जे है यंतर है जिस राही बच्यानू ऑप्शन ए जी शुद्द लिखाई सिखाई जन्दी है ऑप्शन बी है जी आम पाशा सुनाई जन्दी है ऑप्शन सी जी शुद्द पाशा आके ओनानू शुद्द जेड़ा पूलना हूँ सिखाया जन्दा है सो जेड़ा एक सहाइक समगरी है बच्च्यानू शुद्द पाशा सुनाउन वास्ते नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नंबर अपना दो जोग के समय विच केड़ी पाशा से खलाई दी विधी अपनाई ज जो है सखाया जन्दा है पड़ाया जन्दा है ता इसता सही अंसर है जी ऑप्शन ए क्लास रूम अध्यापन दे रही और जोग के समय जड़ी पाशा सखाई जन्दी प्रशन नमर अपना तेनना जी सिखन विच उपचारिक सिख्या दी लोड रिमेडियल जड़ी कोचिंग की जन्दा है उस्तीकी जन्दा होटे में पाशा जन्दा विच जेड़ा आंसर है जरी बाथ्च्ट आपश्यां थे जसा वी तरह दा उना देविचे जड़ा पाशा दोश रूंदा है उसनों दूर करन दे लई जड़ा है उपचारिक सिख्या उपचार दा जपाँ वैसे मीजिंग कर दिये था उन्दा कि इलाज करना किसे चीज दा तब बच्चे देविचे जड़ा कोई दोश है पाशा नू चार है जिए पाशा पाठ पुस्तक दी सहता नाव द्यार थी ऐक अप्शन एजिए अपने आप ही पढ़ सकते हैं ऑप्शन भी है जड़ा दी परफ़ाइऑ कर सकते हैं ऑप्शन डी है वाच्चन यानि कि पढ़न आप्शन अगे हैं जी वार्ता लाप व्याकरन रचना आ व्याकर्ण रचना आद सारा कुछ जड़ा है पाश्या दी पाठ पुस्तक दे रहीं सिख देने जी नेक्स्ट है जी क्वेश्चिन नंबर अपना पांजा जी पाठ पुस्तका होते वदे रे निर्परता कार्ण बच्चे जी बच्चे जड़ा तर जड़ा पाठ पुस्तक दे डिपेंड होगे ता की होएगा उप्शन है जी ज्यादा पढ़ाई करदे हैं ऑप्शन B है जी पढ़ाई वल त्यान नहीं देदे ऑप्शन C है जी रच्टा लगांदी प्रविक्ति वाल वदे हैं ऑप्शन D है प्रोकत सारे तह ता सही जड़ा बिल्कुल अंसर है ओप्शन सी क्राइमिंग वाल बच्चे वादे ने जेकर बिल्कुल ही पाठ पुस्तक ते ही निर पर होंगे पास पुस्तक ते ही डिपंड होंगे तब बच्चे जड़े ने ज़्यादा तर जड़ा हो और अट्टा लगाउं दी प्रिबित्तीवल वजन विए क्वस्टे लगापना ऐसे व किसे विकती वल्लों बोल दे अते सिख्दे हो और सईज्ज ही वरते जानवाले आपशन बी है जी ऑ किर्यास शीर शब्दावली ऑपशन् से पर तक शब्दावली option डिया जी आपर तक शब्दावली तो इसदा सही अंसर है जी option A किर्या शील शब्दावली कहा जन्दा जदो कोई व्यक्ति बोलन लगदा है या कुछ लिखदा है ते अपने कोलों सेज़े ही एटोमेटिक की शब्द जड़े वर्तदा है तो उस जड़े शब्दावली नो किर्या शील शब्दावली कहा जन्दा है क्वेश्चन अंगल अपना सात्ता जी बच्चयां दी पाशा सिखन दी समर्था किस तरह पर्खी जन्दी है option A है जी मुलांकन वीदी option B है जी practical option C है जी मौकिक प्रिख्या option D है जी लिखती वीदी जी डिन ही बच्चयां दी पाशा सिखन दी समर्था है ओहो पर्खी जान दी है कि किन्य कूँ मतलव के जी पाशा है बच्चे हो सिख सागदे ने किस तरीक देनाल सिख सागदे ने उना दी कमपैस्टी अपा कह सकते हैं समरथा की है सिखन दी क्वेश्चन नमबर गे अठा जी मीना कई बार एक ही शब्दनों ठीक लिखती है ते कई बार गल्त इस दा कार्ण की हो सकता जी अप्शन ए जी दुरुस्त यानि के ठीक शब्द जोड़दा उस दूग घ्यान नहीं है अप्शन भी जी पाशा सिख्या दे विच गल्ती है अप्शन सी जी पाशा सिख्या दी गल्त विदी दे कारण या अप्शन डी है जी लापराही वरतन दे कारण तो सही अंसर जेड़ा इस दाएगा अप्शन डी है जी लापराही जी दो बच्चा एक वारी सही लिखन लग जाए और उसे शब्द नो ही जे कर दबाराओ गल्त लिखदा था इक मिन क्यों हो लापराही वरतन रहा है है जी पशाई कोशलता सबावग कर मकीं है जी सीक्वेंस की ए लेंगवेज दा शिखन दा जो श्किछल इस दा ऋसन और उसता ऑप्शन ए है जी वाचंग मॉखिक यह होजहें नहीं सबतो पहले 있죠 और फेर उसे नोघ कोशिष्य किती में यह बोलन है फेर उसनों बूला जोसाया जहनदा और फिर लिखना तो सही करमा है option C सुनना मौकिक वाच्चन ते लिखना question number 10 अपना अधे आपकनू पाशा सिखलाई दे समय केड़ी गलते बाल देना चाहिए या योर देना चाहिए option A पाशा दी कताब ते option B पशाई प्रिक्षन ते option C पाशा इस्तेमाल कर ली मौके ते option D पाशा दे काम विचे one सवन्द ता सुरीकार दे काम दे विचे one सवन्द ता जी लग लग तरहां था बच्चे नो जड़ा होमवर्क हो तित्ता जावे सही अंसर इस्ताएगा जी option C जिनने असी वद तो वद बच्चे नो मौके दमांगे पाशा इस्तेमाल करना दे बच्चा जी जड़ी पाशा सुखलाईया ओहो वदिया होएगी बच्चा जड़ा खुल के पाशा सिखेगा सो सी जड़ा सही अंसर है पाशा इस्तेमाल करन दे वद तो वद बच्चे नो मौके परदान करना दे बच्चा जी पाशा सिख्या दी मुलांकन वी दी दा पर मुख दोश के जो एवेलुएशन किती जन दी है पाशा सिख्या दी उस दे वेचे केड़ा दोश है जी option है जी option D उपरोकत सारी एक ता सब्सक्राइब प्रम प्रागत जो पहला दिया ने वहीं चली आ रही है ने पुरानिया विदिया ने ग्यान परक्षा जन्दा है जो लैंग्वेज स्कील है और परक्षी जन्दी और विग्यान कता दी इसे विच काटा है question number 12 जी एक चंगी पुस् option D है जी उपरोकत सारे सही अंसर है जी option D विया करनक शुदता जो grammatical mistakes ने उस्ते विच होने चाहिए और पाशा शैली है जडी उस पस्ट होनी चाहिए गुंजलदार नहीं होनी चाहिए और सब तो वड़ी गाल C option है जी बच्चेयां दे अनकूल उस्ते अंदर जड़ा है एक चंगी पुस्तक दे विच विशावस्तू होना जरूरी है जेकर आपा फरस्ट दे बच्चे नूँ बीए लैवल दिया कताबां देदांगे ता बच्चे दा इंटरस्ट जड़ा हो नहीं बनेगा पाशा नूँ सिखन दे विच इस करके सब तो वड़ा है बच्चेयां कूल विशावस्तू व्यकरनक शुदता और उस पाशादी स्पश्ता सारे जड़ेने जरूरी ने इक चंगी पाठ पुस्तक दे विच अग्याजी क्वेश्चन नंबर 13 पाठ दा जटिल अर्थ समझन नहीं हेट लिक्यां विच्चों केड़ाबाद सहय का है अप्शन नंबर 14 पाशा वग्यान केहा जन्दा है शैली वग्यान तुरी मग्यान पाशा वग्यान जा शाब्दिक ग्यान सो अप्शन दे विच अपाँ जटने पर सही जटा अंसर है पाशा वग्यान पाशा वग्यान ही कहा जन्दा है अप्शन सी जटा है सही अंसर है जी क्वेश्चन नंबर के है जी पंद्रा इनना विच्चों मूल रूपिच केड़ा पाठ उच्ची उच्ची पढ़ना चाहिदा है ऑप्शन एजी स्वय जीवनी ऑप्शन भी है जी कहानी जी सफर नामा ऑप्शन डी है जी लेक तरह सही अंसर है ऑप्शन भी है जी कहानी जड़ी है ओह उच्ची उच्ची पढ़नी चाहिदे ना विच्चों क्योंकि कहानी जड़ी है इंट्रस्ट दिना पढ़ी और सुनी जान दिये जी आज दा अपना पंजाबी पैड़ा गो पंजाबी पैड़ा गोजी पंजाबी विया करनी है बहुत वदी है वीडियो अप्लोड ने जी पूरी फोल ड्रेल देविच सो ओ जरूर देख लेना उस तेना आल देखन तो बाद जीड़े प्रैक्टिस अट आशी नेक्स टाइम अप्लोड करांगे और तो आड़ेली का आफियसान हो जानागे तो थैंक यू थैंक यू फो वाचिंग देख वीडियो नुमत वाद शेयर लाइव जरूर करना जी